स्टूडेंट्स, Bootstrap 4 क्या है? देखिए, bootstrap आपका एक फ्रेमवर्क है और जो 4 है वो इसका वर्जन है, ठीक है। अभी यहाँ पे जो इसका bootstrap का स्टेबल वर्जन है वो 4 चल रहा है, बाकी 5 भी आपका आने वाला है, तो हम 5 के बारे में भी आपको सिखा देंगे, ठीक है। वैसे कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं होते हैं वर्जन्स के अंदर, बाकी ये है कि 4 के अंदर जो फीचर नहीं होंगे वो फीचर आपको 5 में मिल जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है, Bootstrap 4 सीखना है, देन उसके बाद आप Bootstrap 5 में सीख जाएंगे। बहुत ही ईजी होता है, ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं मिलेंगे। चलिए अब जरा सीखते हैं Bootstrap को सही तरीके से कि Bootstrap आखिरकार होता क्या है। तो मैं आपको बता दूं कि Bootstrap एक फ्रेमवर्क होता है किसका, H T M L, C S S, JavaScript और jQuery का। इसका मतलब ये है कि जो Bootstrap बना है फ्रेमवर्क वो इन चारों लैंग्वेजेस से मिलके बना है, ठीक है। इन इस Bootstrap में क्या हुआ है, एच टी एम एल का भी यूज़ किया गया है, सी एस एस का भी यूज़ किया गया है और जावास्क्रिप्ट और jQuery का भी यूज़ करके इन चारों को मिला करके Bootstrap को बनाया गया है, ठीक है। अब इस Bootstrap का यूज़ होता क्या है जरा उसको समझिए। Bootstrap का यूज़ आप रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स को बनाने के लिए कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये बात नहीं पता है कि रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स क्या होती हैं तो उसके लिए जरा समझिए कि रिस्पॉन्सिव क्या होता है। तो रिस्पॉन्सिव का मतलब ये होता है कि जो आपकी वेबसाइट है वो हर एक डिवाइस पे सही प्रकार से ओपन होने पाए। जैसे कि मोबाइल पे एकदम सही तरीके से वो ओपन हो जाए, कोई भी उसका जो कंटेंट है वो बिखरने ना पाए, ठीक है। टैबलेट पे भी वो वेबसाइट सही दिखनी चाहिए, वहाँ पे भी उसका कंटेंट बिखरना नहीं चाहिए, और डेस्कटॉप पे भी सेम जैसा परफेक्ट दिखना चाहिए उसको। ये नहीं कि डेस्कटॉप पे एकदम पूरा बिखर जा रहा है, मोबाइल पे ठीक दिख रहा है, तो इसे हम रिस्पॉन्सिव नहीं कहेंगे। रिस्पॉन्सिव का मतलब ही यही होता है कि जो आपकी वेबसाइट है वो डिवाइस के अनुसार अपनी आकृति में बदलाव करती है, ठीक है, जिससे कि उसका जो कंटेंट होता है वो बिखरता नहीं है, ठीक है। उसी वेबसाइट को हम क्या कहते हैं, रिस्पॉन्सिव वेबसाइट कहते हैं, जो कि मोबाइल पे भी सही दिखे, लैपटॉप पे भी सही दिखे और डेस्कटॉप पे भी सही दिखे, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि Bootstrap क्यों यूज़ करना है, ठीक है। Bootstrap अगर आपसे कोई पूछता है कि क्यों यूज़ करते हैं तो आप बताओगे Bootstrap का यूज़ हम इसलिए करते हैं ताकि हम रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स को बना सकें। सो, अब जरा सीखिए कि Bootstrap को आखिरकार यूज़ कैसे करते हैं। तो जरा देखिए, Bootstrap के अंदर प्री डिफाइंड कुछ क्लासेस होती हैं, ठीक है। जैसे कि आपको याद होगा जब आपने सी एस एस सीखा था तो उसके अंदर आपने क्लास एट्रीब्यूट सीखा था और आईडी एट्रीब्यूट सीखा था, ठीक है, जिसकी मदद से हम क्या करते थे, आ, उस एलिमेंट को सेलेक्ट कर पाते थे सी एस एस के अंदर भी और जावास्क्रिप्ट के अंदर भी, ठीक है। तो यहाँ पे Bootstrap क्या करता है, कुछ आपको प्री डिफाइंड क्लासेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। मतलब प्री डिफाइंड क्लासेस का मतलब पहले से ही उसने क्लास बना के रखी है और उसका कोड भी उसने ऑलरेडी करके रखा हुआ है। सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, उसकी bootstrap ने जो प्रीडिफाइंड क्लास आपको दी है उसे याद कर लेना है और उस क्लासेस को अपने एच टी एम एल टैग के अंदर लगा लेना है। जैसे ही आप उसके क्लासेस को अपने एच टी एम एल टैग्स के अंदर यूज़ करोगे, bootstrap ऑटोमेटिकली आपके कंटेंट को, आपकी वेबसाइट को डिज़ाइन कर देगा। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि bootstrap को आखिरकार यूज़ करना कैसे है। ठीक है, बाकी ये तो बहुत ही स्टार्टिंग ही है अभी फ़िलहाल bootstrap की। तो चलिए सबसे पहले ये भी सीखते हैं कि bootstrap को सेट कैसे करना है अपने प्रोजेक्ट के अंदर, क्योंकि अगर आप जैसे कि कोई प्रोजेक्ट बनाना स्टार्ट कर रहे हो, आपको bootstrap की कोडिंग स्टार्ट करनी है तो कैसे करोगे। ठीक है, अगर आप उसका सी डी एन यूज़ नहीं करते हो bootstrap का, तो जो भी आप क्लास लगाओगे वर्क ही नहीं करेगा। ठीक है, तो आपको क्या करना होगा, bootstrap को यूज़ करने के लिए सबसे पहला काम उसका सी डी एन यूज़ करना होगा, या फिर आपको bootstrap की डाउनलोडेड फाइल्स को डाउनलोड करना होगा। ओके, जैसे कि आपको याद होगा jQuery के अंदर हमने किया था ना, या तो उसका सी डी एन यूज़ कर लिया था या फिर हमने उसकी जो फाइल थी jQuery की उसको डाउनलोड करके अपने एच टी एम एल पेज से लिंक कर दिया था। सो, हम अभी क्या करेंगे, मैं आपको डाउनलोडेड फाइल्स नहीं करवाने वाला हूँ, मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा bootstrap का सी डी एन ही यूज़ करें, क्योंकि जो सी डी एन होता है वो काफ़ी फास्ट होता है। ओके, तो कैसे, या तो आप सीधा देखिए डायरेक्ट इसे ऐसे सीधा कॉपी भी कर सकते हैं, यहाँ से मैंने ऑलरेडी सी डी एन दे रखा है bootstrap 4 का, या फिर आप यहाँ गूगल पे सर्च कर सकते हैं bootstrap 4, ठीक है, कुछ इस तरीके से। सो, यहाँ पे आप सर्च करेंगे तो देखिए सबसे पहला लिंक आपको मिल जाएगा इंट्रोडक्शन bootstrap, आप इसको क्लिक कर लीजिएगा और इसे ओपन कर लीजिएगा। सो, देखिए यहाँ पे ये लिंक जो था bootstrap का वेबसाइट ओपन हो चुका है और जो यहाँ पे देखिए ऊपर एक नोटिफिकेशन अभी आया हुआ है, there is a newer version of Bootstrap 4, मतलब बोला जा रहा है कि bootstrap 4 का एक और नया वर्जन आ चुका है। तो आप क्या करिए, यहाँ पे देखिए वर्जन शो कर रहा है 4.0, आप यहाँ क्लिक करिए और जो देखिए लेटेस्ट कौन सा चल रहा है अभी ये 4.1.x, ठीक है, आप इस पर क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, जिससे क्या होगा जो लेटेस्ट वर्जन है आप वो सीख पाएंगे bootstrap 4 का। ओके, अब यहाँ पे देखिए आपको सी डी एन मिल जाएगा। देखो एक सी एस एस की फ़ाइल आपको लिंक करनी है bootstrap की, ठीक है, और यहाँ पे एक jQuery का जो सी डी एन होता है वो यूज़ करना है, और दो फाइल और है, और है यहाँ पे, एक popper dot J S और एक bootstrap dot min dot J S, ये वाली फाइल। ठीक है, तो ये तीनों फाइल आपको लिंक करनी है अपने एच टी एम एल पेज से, और एक ये सी एस एस की जो फाइल है इसको लिंक करना है। ठीक है, तो चलिए इसे लिंक करते हैं। सो, सबसे पहले आपको क्या करना है, एक प्लेस पे आप एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लीजिएगा। ठीक है, मैं यहाँ पे एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ और इसी के अंदर अपने प्रोजेक्ट को रखूँगा। ठीक है, मैं इस फोल्डर का नाम रख देता हूँ प्रोजेक्ट और इसी के अंदर ही मैं अपनी फाइल्स को डेवलप करूँगा। ओके, तो इसको, इसके अंदर फाइल डेवलप करने के लिए आपको क्या करना होगा, इसको अपने सबलाइम टेक्स्ट एडिटर के अंदर इसे ऐड करना होगा और फिर वहीं से हम इसमें फाइल्स बना लेंगे। ठीक है, जैसे कि ये है, मैं क्या करता हूँ इसके अंदर ये प्रोजेक्ट वाले फोल्डर को ऐसे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देता हूँ। ये देखिए आ गया। ठीक है, फिर इसके अंदर मैं क्या करूँगा, इस प्रोजेक्ट पर राइट क्लिक करूँगा, न्यू फाइल पे क्लिक करूँगा। Okay, right click new file आ गया यहाँ पे। ठीक है, आप इसे सबसे पहले कंट्रोल एस दबा के सेव कर लीजिए। और ये कहाँ सेव होगा, देखिए प्रोजेक्ट के अंदर ही। मैं इसे नाम दे देता हूँ index dot H T M L. Okay, इस तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ पे एमेट प्लगइन का यूज़ करूँगा। यहाँ पे याद होगा हमने एमेट प्लगइन को यूज़ किया था और टैब दबाते थे तो इस तरीके से एच टी एम एल का जो भी डॉक्यूमेंटेशन होता था वो यहाँ पे आ जाता था। ठीक है, इतना करने के बाद आपको जो सी डी एन मिले थे उसको इसमें इंसर्ट करना है। कैसे इंसर्ट होगा, सबसे पहले क्या करिए, ये जो सी एस एस की जो भी लिंक है इसको ये देखिए कॉपी है, इस पर क्लिक करके इसे कॉपी कर लीजिए। ठीक है, और इसे कहाँ पेस्ट करोगे, ये हेड देख रहे हो, हेड में यहाँ सबसे ऊपर कुछ इस तरीके से। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आइए, जो भी ये तीनों जे एस की फ़ाइल है इसको भी कर लीजिए कॉपी और इसे आप यहाँ पे कर लीजिए पेस्ट। ठीक है, कुछ इस तरीके से ये आपका यहाँ पे पेस्ट हो जाएगा। इसे आप थोड़ा सा सही तरीके से अरेंज कर लीजिएगा। ओके, अब जस्ट सेव कर लीजिए इसको। बस अब इतना करने से आपका जो डॉक्यूमेंटेशन है पूरा कंप्लीट हो गया है bootstrap की क्लासेस को यूज़ करने के लिए। ठीक है, जैसे कि मैं यहाँ पे आपको एक क्लास यूज़ करके दिखाता हूँ जिससे कि टेस्टिंग भी हो जाएगी कि जो bootstrap है हमारा इसके अंदर सक्सेसफुली लिंक हुआ या नहीं। ठीक है, सो मैं यहाँ पे बनाता हूँ एक डिव और इसके अंदर मैं एक क्लास ऐड करता हूँ जिसका नाम है जंबोट्रॉन। ठीक है, कुछ इस तरीके से ये क्लास नेम है जो कि bootstrap ने प्रोवाइड कर रखा है। ये जंबोट्रॉन क्लास से क्या होता है जरा वो देख लीजिए। मैं इसे सेव कर लेता हूँ। इससे क्या होगा, आपके पास एक ग्रे कलर का बॉक्स आ जाएगा। ठीक है, चलिए इसको रन करते हैं। राइट क्लिक करता हूँ, ओपन इन ब्राउज़र पे क्लिक कर देता हूँ। सो यहाँ पे देखिए ब्राउन कलर का देखिए यहाँ पे बॉक्स जो है जंबोट्रॉन का वो यहाँ पे आ चुका है। देख रहे हैं, अगर मैं इसके अंदर एच वन से राइट करता हूँ इस तरीके से वेलकम टू bootstrap, और इसे सेव करके रन करता हूँ तो देखिएगा किस तरीके का दिखाई देगा। तो देख रहे हैं यहाँ पे कितने डेकोरेटेड तरीके से आपको यहाँ पे वेलकम टू bootstrap दिखाई दे रहा है। जरा आप गौर करिएगा इस बात को कि अगर आप सिंपली बिना bootstrap की सीडीएन को इंसर्ट किए, मतलब अगर आप bootstrap यूज़ नहीं करते हैं और एच वन से अगर आप ऐसे लिखेंगे तो उसका जो टेक्स्ट होगा वो भी अलग फॉन्ट में आपको दिखाई देगा। लेकिन यहाँ पे ये परफेक्ट तरीके से यहाँ पे आ चुका है, मतलब कि अब आप इसके अंदर bootstrap की क्लासेस को यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर मैं एक और जैसे क्लास यूज़ करके आपको दिखाता हूँ जिसका नाम है टेक्स्ट सेंटर। इसका यूज़ हम करते हैं किसके लिए, किसी भी टेक्स्ट को सेंटर में दिखाने के लिए। सेव करके रन करता हूँ, देखिएगा ये वेलकम टू bootstrap सेंटर में आ जाएगा। देख रहे हैं, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो सही से समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से सेटअप करना है और किस तरीके से आपको टेस्ट करना है कि आपका जो bootstrap है वो सक्सेसफुली आपके एच टी एम एल में इंस्टॉल हुआ या नहीं। ओके, सो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। इसके आगे की एजुकेशन को हम इसके नेक्स्ट पार्ट में कंटेन करेंगे। So thanks for watching our video, have a nice day.